अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ NadiyaTanvir। आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ ये oil बेस्ड brownies. आपको सिखाऊंगी कि crinkle top brownies oil से भी बन जाती हैं। दो तीन टिप्स हैं जिनकी वजह से क्रिंकल टॉप नहीं आती, मैं आपको सिखाऊंगी वो क्या रीज़न है जो नहीं आती। तो जनाब नज़रें रखनी है मेरे हाथों पे, मुझे सुनते जाना है। मैंने ये ये बॉक्सेस बनाए थे, गिव अवे बॉक्सेस अपने नेबर्स के लिए, तकमील कुरान के लिए। तो जनाब ये मैंने बांटे थे, साथ में मैंने पकौड़े वगैरह थे और दूसरे दही भल्लों के छोटे वाले बॉक्सेस थे। तो जनाब बड़ा सारा काम था, लेकिन फिर भी मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है। मैंने कहा चलो मैं आपको oil बेस्ड brownie बनाना सिखाती हूँ, क्योंकि मेरा बटर हो गया था ख़त्म। मैं बटर यूज़ करती हूँ लूर पाक का, ठीक है। तो जनाब ये देखें, हमने ली है जी चॉकलेट। चॉकलेट लेनी है आपने 160 ग्राम या एक कप। आप देख लो एक कप में कितनी चॉकलेट आती है, ये आपने देख लेना है। मुझे कप मेजरमेंट्स नहीं पसंद, लेकिन मैं आप लोगों को सिखाने के लिए कप में बता रही हूँ। अब ये oil है हमारा, आधा कप oil है, ठीक है। आप देख लो oil ये 75 ग्राम है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिख भी दूंगी, ठीक हो गया। अच्छा आप देखो कि चॉकलेट जो है पूरा कप भरा हुआ है ऊपर तक, ठीक है। अच्छा वैसे बेक हाउस से स्केल मिलता है, आप कोशिश करें, थाउजेंड रुपीज़ का स्केल है, आप हाउस वाइफ भी हैं अगर तो आप एक स्केल मंगा लो, ज़िंदगी आसान, परफेक्ट बेकिंग होगी आपकी, ठीक है। तो ये मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि आप ग्राम्स में बेकिंग करोगे कभी भी आपकी बेकिंग गलत नहीं होगी। brownie जो है ना बड़ी एक डेलिकेट सी चीज़ है, अगर इसमें थोड़ी सी मेजरमेंट्स ऊपर नीचे हो जाएं तो वो मसला करती हैं। अब आप ये देखिए जनाब कि मैं आपको सिखा रही हूँ कि आप oil से भी बड़ी अच्छी brownie बना सकते हो। अगर आपने बटर से बनानी है आप बटर से बना लो, ठीक है। बटर की भी सेम मेजरमेंट होगी। आपने इसी तरह बटर को और चॉकलेट को, ये चॉकलेट को मेल्ट कर लेना है चूल्हे के ऊपर। अच्छा cocoa powder भी कुछ दफ़ा मैं इसके साथ ही डाल देती हूँ, 15 ग्राम, लेकिन मैंने कहा चलो बाद में डालूंगी ना, मेरे जहन से भी निकल गया था, आपको दिखाना था मैंने। तो जनाब ये देखें मैंने इसको कर लिया मेल्ट, ठीक है। आपने जब भी brownie बनानी है ना तो सबसे पहले आपने चॉकलेट और बटर या oil को पहले मेल्ट करके साइड पे रख देना है। गरम गरम को अंडों वाले बैटर में नहीं डालना, आपका बैटर ख़राब हो जाएगा, ठीक है। अच्छा brownie में ना दो चार चीज़ें होती हैं जिनको मद्देनज़र रखना होता है। अक्सर ये होता है कि crinkle top brownies नहीं बन पाती सबकी, उसकी रीज़न ये होती है कि हमें टेम्परेचर का नहीं पता चल रहा होता, हमने बैटर का नहीं कंसिस्टेंसी पता चल रही होती, बड़ी सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। अब ये देखिए जनाब ये तीन अंडे हैं, तीन अंडे हमने लिए, इनको हम अच्छी तरह से करेंगे बीट। जैसे हम स्पॉन्ज बनाते हैं ना, हमने इसको अच्छी तरह से बीट करना है अंडों को चीनी के साथ, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कैसे। अच्छा वनीला एसेंस आपने ज़रूर डालना है इसके अंदर, वन टीस्पून आपने वनीला एसेंस डालना है। अगर वनीला एसेंस नहीं डालना आप कॉफ़ी भी डाल सकते हो, वन टीस्पून पानी में घोल के कॉफ़ी को आप डाल सकते हो। मेरी कॉफ़ी भी ख़त्म हो गया, हाय देखें। अच्छा जनाब वनीला एसेंस का बहुत लोग मेरे से पूछते हैं, ये मेरा वनीला एसेंस है, आप इसका एड्रेस भी नोट कर सकते हो। मैं कराची एसेंस लाहौर अनारकली से मंगवाती हूँ। फिफ्टीन हंड्रेड की बॉटल है, फाइव हंड्रेड एम एल की बॉटल होती है, ठीक है। वीको है, चाइना का आई थिंक सो, बहुत अच्छा है। तो जनाब ये देखिए, अब मैं इसके अंदर डालूँगी चीनी। अब आप देखो चीनी जो है ना रेसिपी में अगर होगा तो 1 कप लिखा होगा, लेकिन 1 कप देखो ऊपर तक भरा हुआ है, क्योंकि जब मैंने इसको लेवल किया ना चीनी को कप में डाल के, तो वो सिर्फ 150 ग्राम बन रही थी, मुझे चाहिए थी 175 ग्राम। तो फिर मैंने इस तरह से ऊपर तक भरा है, तो फिर ये 175 ग्राम शुगर बनी है, ठीक है। तो ये इस वजह से मैं कप मेजरमेंट्स को प्रेफर ही नहीं करती, मुझे पसंद ही नहीं है। लेकिन मैंने कहा चलो अक्सर हाउसवाइफ है उनके पास नहीं भी होते हैं, लेकिन मैं आपको साथ साथ गलतियाँ भी दिखा देती हूँ कि कप मेजरमेंट्स की कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। जब भी आप कप में बेकिंग करते हो तो आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। ठीक हो गया जनाब। अब ये देखिए हमने इसको ना फुल स्पीड पे मैं अंडों, चीनी और वनीला एसेंस को अच्छी तरह से कर रही हूँ बीट, ठीक है। ये बीट करते हुए रोका मैंने और फिर मैंने इसमें डाला coco powder. मैं यूज़ कर रही हूँ क्रेव का coco powder. आपने लेवल इस तरह से coco powder लेना है 15 ग्राम, ठीक है। टू एंड हाफ टेबल स्पून जाएगा। ये क्रेव का है, लाइट वेट होता है, ठीक है। आपने सिर्फ 15 ग्राम coco powder डालना है, 2 टेबल स्पून डाल लो या 2.5 tbsp डाल लो। इस तरह से इसको मिक्स मिक्स करके हमने साइड पे रख देना है, ठीक हो गया। अब आप देखो कि हमने अंडों को इतना बीट करना कि रिबन फॉर्म में ले आना, ठीक है। अब ये देखो अच्छी इसकी फ्लोई कंसिस्टेंसी हो गई। हमने इसके बाद इसके अंदर ऐड करना है चॉकलेट को। अच्छा, brownie बनाना ना बहुत आसान काम है, लेकिन ट्रिक होता है। अच्छा, अगर आप इसमें बटर डालते हो तो टेस्ट बहुत मज़े का हो जाता है, oil के साथ बनाते हो तो टेस्ट में थोड़ा सा फ़र्क आता है, टेक्सचर में फ़र्क नहीं आता लेकिन टेस्ट में बहुत फ़र्क आता है, ठीक हो गया। अब ये जो मेरा बैटर था ना, ये गर्म नहीं था बैटर, बस गुनगुना सा था, गुनगुना सा भी कह लो कि बस बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे था। अगर आपने गरम गरम ही चॉकलेट को और oil को मेल्ट करके इसके अंदर डाला, ये ख़राब हो जाएगा, आपके अंडे कुक हो जाएंगे, उसका कलर अच्छा नहीं आएगा, ऊपर क्रिंकल टॉप नहीं आएगी, ठीक है। अब ये देखो मैंने इसमें चॉकलेट और oil वाला बैटर डाल के इसको अच्छी तरह से बीटर के साथ मिक्स कर दिया है, बीटर से मैंने मिक्स किया। आप चाहो तो स्पैचुला से भी कर सकते हो, लेकिन बीटर से मिक्स करोगे तो बड़ा अच्छा मिक्स हो जाता है, कहीं से ज़्यादा कहीं से कम ये चीज़ नहीं होती, ठीक है। अब ये देखिए, अब मैं इसमें डाल रही हूँ जी मैदा। मैदा किस तरह से डालना है, मैदा हमारा जाएगा जनाब इसमें तकरीबन 1 कप था और साथ में 1/4 कप था, हाँ सॉरी हाफ कप है, ठीक है। हाफ कप मैदा है, ये देखें मैं आपको दिखाती हूँ, हाफ कप है, ठीक है। 60 ग्राम बनता है लेकिन यहाँ पे 56 बना था। फिर मैंने इसको करना था जी 75 ग्राम तक करना था मैंने इसको, तो मैंने क्या किया था 1/4 cup, half cup and 1/4 cup. मैं आपको ना लिख के भी बता दूंगी, आपने परेशान नहीं होना, डिस्क्रिप्शन में आपको सब कुछ मिल जाएगा। अच्छा, वीडियो के एंड पर ना मैं आपको फिर बॉक्स असेंबल करने वाला थोड़ा सा दिखा दूंगी कि मैंने cream puffs बनाए थे, फिर मैंने cupcakes के अंदर फिलिंग की थी कैरमल की, फिर बड़े सारे काम थे बाबा, बड़ा ज़्यादा ही मैंने कर दिया कुछ। <laughs> अब ये देखिए जनाब, ये 10 बाई 10 का स्क्वायर पैन मैंने लिया है इस रेसिपी के लिए। 10 बाई 10 का स्क्वायर पैन जाएगा।
और मैं जब brownie पीसेस बनाऊंगी आपको आइडिया हो जाएगा। अच्छे से ही मेरे ख्याल से दो इंच का, दो बाय दो इंच के मैंने ना पीसेस बनाए थे, तो अच्छे खासे बन गए थे, ठीक है। इसको डैब डैब कर लेना है। ऊपर ये थोड़े से जो बबल्स होंगे इनको हटा लेना है। जैसे देखो स्पैचुला के साथ मैं इन बबल्स जो ऊपर आए होंगे इनको मैं हटा लूँगी। अच्छा जी, मेरा टेम्परेचर ऑलरेडी गर्म था क्योंकि मैं उसमें cream puffs बना रही थी। मैंने वो बेक हुए निकाले और फिर उसके बाद ये चॉकलेट चंक्स डाले हैं मैंने। फिर मैंने वो फटाफट वो निकाला, मेरा अच्छा खासा टेम्परेचर था लेकिन मैंने उसको रिड्यूस कर दिया था। ये मेरे cream puffs बेक हो रहे थे, मैंने इनको बाहर निकाला, ठीक है। और ये बेक हो गए थे तो मैंने इसको निकाल के इसके अंदर मैंने रख दी brownie, ठीक है। brownie को आपने लो टेम्परेचर पे बेक करना है। ये देखो जब मैंने cream puffs निकाले थे ना, मैंने टेम्परेचर नीचे रॉड्स बंद है ना, आप देख लो स्लो हुई हुई है, अब ये तेज़ हो गई। आप मैंने इसको 160 पे बेक करना है 15 से 18 मिनट तक। इसको तेज़ आंच पे बेक नहीं करना। इसको प्री हीट आपने अवन को करना है 160 पे आपने 15 मिनट के लिए प्री हीट करना है, उसके बाद आपने इसको बेक करना है। अब ये देखिए, मैं जब भी आप brownie को सेंटर से चेक करोगे ना, वो हमेशा गीली आएगी क्योंकि चॉकलेट ने तो कभी ड्राई होना नहीं है, ये गीली आएगी। आपने जब brownie को टेस्ट करना है कि पकी है कि नहीं पकी, साइड से करना है। उसके जो एजेस होते हैं ना पैन के, उसके साइड से आपने चेक करोगे, फिर आप देखोगे कि जब उस पर हल्के से क्रम्स लगे हों, इट्स मीन आपकी brownie पक गई है। हमेशा ये गीली ही आएगी स्टिक, इट्स मीन कि आपकी brownie पक गई है क्योंकि इसमें चॉकलेट बहुत ज़्यादा होती है। समझ आ गया? आपने 160 पे इसे प्री हीट करना है 15 मिनट के लिए, उसके बाद आपने इसको बेक करने के लिए रखना है 160 के ऊपर ही, और उसके बाद आपने 18 मिनट बहुत है, ठीक है। ये देखिए जनाब, हमारी बेक brownie हो गई थी डन, हमारे cream puffs भी डन हो गए थे, हमारे cupcakes भी डन हो गए थे। मैं आपको दिखाती हूँ इनका प्रोसेस भी थोड़ा सा वीडियो के एंड पे दिखा दूँगी। अच्छा, brownie को फ़ौरन नहीं निकालना, आपने इसको फ्रिज में कम अज़ कम 15 से 20 मिनट फ्रिज में रख लो, फ्रीज़र में रख लो। सेट होने के बाद इसे डब्बे में से निकालना है, मोल्ड में से, वरना आपके सारे क्रिंकल टॉप जो ऊपर होगा ना टूट जाएगा। फ़ौरन से कट नहीं करना, टूट जाएगा, ठीक है। ये दो तीन टिप्स हैं। टेम्परेचर बहुत कंट्रोल रखना है, 160 के ऊपर आपने इसको बेक करना है। अवन में, पतीला में अगर करना है तो बड़े ध्यान से करना है, तेज़ आंच पे करोगे ऊपर ये क्रिंकल टॉप नहीं आएगा, ठीक है। आपने इसको हल्के हाथ से करना है बेक। और दूसरी बात ये कि मैं इसके हमेशा एजेस जो होते हैं ना थोड़े से हार्ड हो जाते हैं तो मैं इनको हटा देती हूँ, ठीक है ना। वो हम खा जाते हैं, फेंकते नहीं हैं हम लोग, खा जाते हैं। <laughs> तो जनाब मेरा रोज़ा था, फिर मैंने किंजा को दिया, किंजा को बहुत मज़े की लगी। oil बेस्ड brownie भी बहुत मज़े की बनती है, पता नहीं मुझसे किसने रिक्वेस्ट की थी, मैं कहा चलो मैं अपनी यूट्यूब फैमिली को भी सिखाती हूँ। recipe बहुत अथेंटिक है, आपने जैसे मैंने कहा है वैसे करना है, ठीक है। brownie बेक होने के बाद आपने इसको रख देना है फ्रिज में कम अज़ कम आधा घंटा, फ्रीज़र में 20 मिनट के लिए। उसके बाद इसे डीमोल्ड करना है। ये देखो इसकी टॉप देखो कितनी ज़बरदस्त है, oil के साथ इसका टेक्सचर देखो, इसकी च्यूईनेस देखो, इसमें फजीनेस इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म की brownie है।
बेफिक्र होके बनाना, लेकिन प्लीज़ प्लीज़ आपने टेम्परेचर कंट्रोल रखना है। टेम्परेचर अच्छा नहीं होगा, ये नहीं सही बनेगी, पक जाएगी, जल जाएगी। आप इसका टेक्सचर देखो कितनी खूबसूरत लग रही है। ठीक हो गया जनाब, कोई क्वेश्चन हो आपने मुझे बता देना। अब ये देखें, अब यहाँ पे मैं बना रही थी क्रीम पफ्स। आपने क्रीम पफ्स की रेसिपी हज़ारों दफ़ा देखी है। कुछ लोग जिन्होंने मुझे अभी ज्वाइन किया है, मैं डिस्क्रिप्शन में क्रीम पफ्स का लिंक डाल दूँगी, मुकम्मल डिटेल्ड रेसिपी है। cupcakes का भी मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में आपको रेसिपीज़ मिल जाएंगी, कोई मसला नहीं है, ठीक है। ये मैंने बेसिकली मैंने वीडियो बनानी थी brownie की, लेकिन ऑब्वियसली कल जिन्होंने मेरी वीडियो देखी है, जो मैंने कल cupcakes बनाए थे एक रेसिपी से तीन तरह के cupcakes, वो मैंने आज इनको हम आ, किया था, कस्टमाइज़ कर दिया था थोड़ा सा, इसके अंदर कैरमल फिल किया था। पहले मैंने जनाब बनाए क्रीम पफ्स के भी मैंने दो बैच बनाए थे, cupcakes के भी मैंने दो बैच बनाए थे, और brownie का मैंने एक ही बनाया था, थक बहुत गई थी मैं। अब ये देखें जनाब, ये तो सब ने देखा हुआ है, इसमें भी ढाई अंडा गया था, बड़ी अच्छी कंसिस्टेंसी आ गई थी। मैंने इसको बनाए क्रीम पफ्स, बहुत ज़बरदस्त बने, ये भी बहुत औसम बने थे। अंदर मैंने इसकी सिंपल विप क्रीम के अंदर कैरमल डाल के उसकी फिलिंग की थी, ठीक है जनाब। तो ये साथ साथ बस थोड़ा थोड़ा सा मैं आपको आइडिया दे रही हूँ कि मैंने ये अफ्तारी, ये जो अफ्तारी पे बॉक्सेस भेजे थे गिव अवे वाले तकमील कुरान के, उसमें मैंने जो चीज़ें बनाई थी कैसी बनाई थी। लेकिन जो मेरे न्यू फैमिली मेम्बर है जो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, जिनको मुश्किल होगी कि भाई नादिया ने कैसे किया ये काम, तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी। अगर आपने क्रीम पफ्स की रेसिपी देखनी हो आप देख लीजिएगा। पता क्या, इससे ज़्यादा लंबी वीडियो मैं नहीं बना पा रही थी क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ें थी, असेंबल करना था, अफ्तारी का टाइम हो रहा था बहुत ज़्यादा, और फिर अकेली मैं काम कर रही थी। जनाब ये देखिए, मैं जब भी माशाल्लाह बनाती हूँ इतने अच्छे राइस होते हैं, पता नहीं क्यों आप लोगों को क्रीम पफ में मसला आता है, लेकिन फिर भी आए मुझसे पूछ लीजिएगा। अच्छा जी, ये देखिए fondant है, फो की fondant है, इसके अंदर मैंने पिंक कलर डाल के मिक्स मिक्स किया और इससे मैं बोसर वाली स्टैम्प्स बनाऊंगी ईद मुबारक की। मैंने सारे बॉक्सेस के ऊपर ईद मुबारक लगा दिया था क्योंकि रमज़ान के तो ऑलरेडी मैंने cupcakes काफ़ी सारे बना के बांट दिए थे, वो मैंने आप लोगों को नहीं दिखाए थे, वो सिंपल ही थे, ठीक है ना। फिर मैं कहा चलो ईद भी करीब करीब है, तकमील कुरान की तो मेरे पास कोई स्टैम्प थी नहीं, मैंने कहा चलो जी इस तरह से मैं ना ईद मुबारक का भी एक हो जाएगा। तो ये इस तरह से मैंने ये पिंक कलर की fondant बनाई है, पिंक कलर डाल के आप मिल्कीज़ का पिंक ले लो कलर, ठीक है। उसके बाद जनाब ये देखो मैंने इस तरह से स्टैम्प्स में से निकाल निकाल के ईद मुबारक की इसके ऊपर फिर मैंने हल्का सा गोल्ड डस्ट अप्लाई कर लिया था। तो जनाब ये हमारे हो गए थे तैयार, तकरीबन ये मैंने सोलह बनाए थे, यहाँ पे मेरे ख्याल से आठ है। ये वाली स्टैम्प्स थी हमारी, ठीक है। चलें जी, ठीक हो गया। ये brownie भी मैंने इसके स्लाइसेस किए, वो आपने पिछली वीडियो में देख ही लिए थे, ठीक है। इसके बाद आप इसका टेक्सचर देखो कितना ज़बरदस्त है, oil के साथ इतना ज़बरदस्त टेक्सचर आता है। अब ये जनाब ये मेरे कल वाले जो cupcakes थे, पहला वाला बैच मैंने निकाल दिया था, मतलब भेज दिया था। ये जनाब बाकी रह गए थे, इनको फिर मैंने फटाफट फटाफट कैरमल फिल किया, कैविटी बना के इसके अंदर मैंने कैरमल सॉस डाला।
ठीक है। और ये विप क्रीम है जी, ये विपी विप है, ठीक है, फ्रॉस्टी नहीं है, ये विपी विप है। आपको मैंने पहले भी बताया था कि मैंने जो बांटनी हो चीज़ें डिज़र्ट्स वगैरह में विपी विप यूज़ कर लेती हूँ, केक्स में मैं फ्रॉस्टी करती हूँ। इसको मैंने अच्छी तरह से बीट करके इसको पाइप कर दी थी। रोजेटीज़ आप देख लो, पीछे cream puffs को भी मैंने फिल कर दिया था और ये brownie को भी। इसके बाद हमने इसके स्लाइसेस काटे थे और जनाब ये मैंने इसके ऊपर हल्का सा गोल्ड डस्ट अप्लाई किया था, इन स्टैम्प्स के ऊपर डिफरेंट सी मैंने बनाई थी। और जनाब ये मैंने बॉक्सेस के अंदर असेंबल कर दिए थे। माशाल्लाह माशाल्लाह पच्चीस बॉक्सेस थे, तो अब वो सारे तो मैं दिखाने लगती तो बड़ा ही टाइम लग जाना था। तो जनाब ये देखें, यहाँ पे मुझे लगा तीन तो बहुत ही कम है, फिर मैंने इसके अंदर पाँच पाँच cream puffs रख दिए थे। तो जनाब ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी मुझे बताइएगा, दुआ में याद रखिएगा। brownie ज़रूर आप लोगों ने ट्राई करनी है, बहुत ज़बरदस्त recipe है, oil के साथ बहुत बहुत आप लोगों को पसंद आएगी, ठीक है। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।